गाइस ये छोटी सी वीडियो को एंड तक देखना, क्योंकि नॉर्मली इस टाइम पर मैं वीडियोस अपलोड नहीं करता, कर रहा हूँ तो भाई बहुत बड़ी बात होगी। यहाँ पर आप लोग मुझसे पूछ रहे थे ना कि भाई यहाँ पर मेडल्स का क्या काम होगा, तो भाई पहले एक था और अभी फाइनली तीन मेडल्स हो चुके हैं, जिनमें एक सिल्वर, एक ब्रॉन्ज और एक गोल्डन का जो है ना वो मेडल होने वाला है। इन तीनों मेडल्स को आप कहाँ से लेंगे? अगर आप एक बार जाकर इवेंट्स में चेक करेंगे तो तीन नए इवेंट्स आ चुके हैं Champion Path के, तीनों अलग अलग कैटेगरी के होंगे। अगर आप बेसिक वाला कंप्लीट करेंगे तो आपको जो है ना वो ब्रॉन्ज मिलेगा, फिर प्रो वाले को कंप्लीट करने पर आपको सिल्वर, और फिर मास्टर वाले को अगर आप कंप्लीट करते हैं तो आपको जो है गोल्डन मेडल यहाँ पर से मिल जाएगा। इनके कलर से भी आप इजीली अंदाज़ा लगा सकते हैं, ठीक है गाइस। इसके अलावा अगर आप पक्स में जाकर देखेंगे तो गेम के अंदर एक नए पक्स भी ऐड हो चुके हैं। स्ट्राइकर्स मैंने चेक नहीं किया, लेकिन गेम के अंदर एक नए पक्स ऐड हुए। इन पक्स का नाम है फाइट मास्टर। भाई क्या ही गजब का नाम है। और गाइस ये पक्स आप लोगों को कैसे लग रहे हैं भाई Comments करके बताना, क्योंकि ये पक्स हम सबको फ्री में मिलने वाले हैं। जी हाँ गाइस, ये पक्स हमें मिलेंगे जेम्स गाला के इवेंट के अंदर, जो कि जनवरी के अंदर आने वाले हैं। जनवरी के पहले ही वीक के अंदर ये जो जेम्स गाला का इवेंट आएगा, और जेम्स गाला वाले इवेंट को कंप्लीट करने के बाद हम ये फाइट मास्टर वाले जो पक्स हैं ना भाई बिल्कुल फ्री में कलेक्ट करने वाले हैं। अभी चलिएगा इस टाइम जंप कर लेते हैं और देखते हैं भाई Champion Path वाले इवेंट को। तो यहाँ पर हमारे पास एक नया पोस्टर भी शो हो चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हैं भाई टोटल तीन मेडल्स हमें मिलने वाले हैं तीनों इवेंट्स को अगर हम लोग कंप्लीट करते हैं। तो अगर आप सोच रहे हैं कि भाई कंप्लीट कैसे करना है, तो उसी तरीके से गाइस नॉर्मली जैसे पिछली बार हमें बबल पक्स मिल रहे थे ना, बबल पक्स के पीसेस, बिल्कुल वहीं पर गाइज आपको अभी मेडल मिलेगा। आप एक बार भी इस इवेंट को कंप्लीट करते हैं तो यहाँ पर आप चेक कर लें। तो यहाँ पर गाइज आप देख लें ब्राउन्स आपको चार मैचेस लगातार जीतने होंगे यहाँ पर, तभी आपको ब्राउन्स वाला जो मेडल है वो यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर रूल्स भी भाई सेम ही है, बस आपको थोड़ा सा ईजी है पिछले वाले से, क्योंकि उसमें पाँच थे इसमें चार हैं। आ, मेरे ख्याल से इस, इसको तो ईजिली सब लोग कंप्लीट कर सकते हैं। उसके बाद गाइज यहाँ पर हमारे पास आता है सिल्वर वाला, मतलब इसके अंदर भी गाइज आपको चार ही मैचेस जीतने होंगे। मैं सोच रहा था इसमें पाँच होंगे, इसमें एक ज़्यादा होगा क्योंकि ये सिल्वर वाला मेडल है, लेकिन अच्छी बात यह कि इसमें भी चार ही मैचेस आपको जीतने होंगे। और लास्ट में गाइज ये मास्टर वाला इवेंट है भाई, इसको गाइज कंप्लीट करने के लिए आपको पाँच मैचेस लगातार जीतने होंगे, तभी गाइज आपको गोल्डन वाला जो मेडल है वो ले सकेंगे। बाकी गाइज बहुत ही अच्छी अपडेट थी तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ शेयर कर दूं। बाकी वीडियो पसंद आई तो लाइक करना, और इसी तरह carrom pool से रिलेटेड अपडेटेड रहना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर ज़रूर सेट कर देना।